नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों, वैदिक संस्कृति की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम वेदों के उपवेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, उपनिषद और वेदांग के बारे में पढ़ेंगे। इससे पिछले वाले वीडियो में हमने वेदों के बारे में चर्चा की थी। अगर वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास। उपवेद वेदों की ही शाखा है। इनमें वेदों के ज्ञान को श्रेणीबद्ध किया गया है ताकि वेदों को आसानी से समझा जा सके और उसका अनुसरण किया जा सके। तो हमारा पहला वेद है ऋग्वेद। ऋग्वेद का उपवेद है आयुर्वेद, जिसका संबंध चिकित्सा शास्त्र से है और इसके प्रणेता धन्वंतरी है। हमारा दूसरा जो वेद है वो है सामवेद। इसका उपवेद गंधर्व वेद है, जिसका संबंध गायन, नृत्य और संगीत से। इसके प्रणेता हैं भरत मुनि। तीसरा जो वेद है वो है यजुर्वेद। इसका उपवेद है धनुर्वेद, जो युद्ध कला से संबंधित है। इसके प्रणेता विश्वामित्र हैं। चौथा वेद है अथर्ववेद। इसका उपवेद शिल्प वेद है, जिसका संबंध विभिन्न प्रकार के निर्माण कलाओं से, जैसे भवन निर्माण कला, मंदिर निर्माण कला आदि। इसके प्रणेता हैं विश्वकर्मा। उपवेद के बाद हम बात करते हैं ब्राह्मण ग्रंथ की। जब हमने वेदों की चर्चा की थी तब हमने देखा था कि वेदों की रचना विभिन्न शैली में हुई है, जैसे ऋग्वेद पद्य शैली में था, सामवेद गायन शैली में और यजुर्वेद गद्य व पद्य दोनों में था। तो वेदों के जो कठिन भाग हैं, जिनको समझना बहुत मुश्किल है, उनको सरल तरीके से समझने के लिए वेदों को गद्य शैली में रचा गया है ताकि उनकी भाषा सरल हो सके और समझने में आसानी हो सके। तो उन ग्रंथों को ब्राह्मण ग्रंथ कहा गया है। इनमें मुख्य रूप से यज्ञों की चर्चा है और वेद मंत्रों की व्याख्या की गई है। प्रत्येक वेद के अपने अलग-अलग ब्राह्मण ग्रंथ हैं, जैसे ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ हैं ऐतरेय ब्राह्मण और कौशितकी ब्राह्मण, सामवेद के ब्राह्मण ग्रंथ हैं जैमिनी ब्राह्मण और पंचविश ब्राह्मण, यजुर्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ हैं शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण और अथर्ववेद के ब्राह्मण ग्रंथ हैं गोपथ ब्राह्मण। ब्राह्मण ग्रंथ के बाद हम बात करते हैं आरण्यक ग्रंथ की। आरण्य एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ होता है वन या जंगल। तो जो आरण्य में पढ़ा या पढ़ाया जाए उसे आरण्यक कहते हैं। गृहस्थ आश्रम के बाद जो वानप्रस्थी और संन्यासी थे उनके लिए ब्रह्म विद्या के ज्ञान के लिए मुख्य रूप से जिन ग्रंथों की रचना हुई है वो आरण्यक ग्रंथ हैं। तो हम यहाँ देखते हैं कि किस ग्रंथ का कौन सा आरण्यक ग्रंथ है। तो ऋग्वेद के आरण्यक हैं ऐतरेयी आरण्यक और कौशितकी आरण्यक, सामवेद के आरण्यक हैं जैमिनी आरण्यक और छांदोग्य आरण्यक, यजुर्वेद के हैं तैत्तिरीय आरण्यक और शतपथ आरण्यक। अथर्ववेद का किसी भी प्रकार का हमको आरण्यक प्राप्त नहीं होता है। वैदिक साहित्य के अंतिम भाग उपनिषद है, जिन्हें वेदांत भी कहा जाता है। उपनिषद शब्द का साधारण भाषा में अर्थ देखा जाए तो इसका अर्थ होता है शिष्य का गुरु के समीप ज्ञान के लिए निष्ठापूर्वक बैठना।
उपनिषद परमेश्वर, परमात्मा और आत्मा का जो स्वभाव है और उनके बीच आपसी जो संबंध है उसका बहुत ही दार्शनिक और ज्ञानपूर्वक वर्णन दिया गया है इसमें। किसमें? उपनिषद में। तो प्रत्येक वेद के विभिन्न उपनिषद हैं। ऋग्वेद के उपनिषद हैं, ऐतरेय उपनिषद और कौशिकी उपनिषद, सामवेद के उपनिषद है, जैमिनी उपनिषद और छांदोग्य उपनिषद, यजुर्वेद के उपनिषद है, बृहदारण्यक उपनिषद और तैत्तिरीय उपनिषद और अथर्ववेद के उपनिषद है, मांडुक्य उपनिषद, मुंडक उपनिषद और प्रश्न उपनिषद। कई बार एग्जाम में इनका क्रम पूछ लिया जाता है कि किस ग्रंथ की रचना पहले हुई या किसकी बाद में, तो आपको ये क्रम बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। तो सबसे पहले वेदों की रचना हुई है, उसके बाद ब्राह्मण ग्रंथ की, फिर आरण्यक की और सबसे बाद में उपनिषद, और इसीलिए उपनिषद को कहा जाता है वेदांत। उपवेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, उपनिषद के बाद हम बात करते हैं वेदांग की, कि वेदांग क्या होते हैं और इनका वेदों के लिए क्या महत्व है। तो वेदों के ज्ञान को समझने के लिए जो सहायक शास्त्र है उसे ही वेदांग कहा जाता है। वेदांग की संख्या छः है। पहला अंग देखते हैं ज्योतिष। इसे वेद पुरुष का नेत्र माना जाता है। इसमें वैदिक यज्ञों और अनुष्ठानों आदि कार्यों को करने के लिए उचित समय और मुहूर्त आदि का विचार किया जाता है। इसके बाद जो अंग है वह है निरुक्त। इसे वेद पुरुष का गान कहा जाता है। यह एक तरह से वैदिक साहित्य की डिक्शनरी है। जिस तरह से कठिन शब्द जो हमें डिक्शनरी में ढूंढने से पता चलते हैं, उसी तरह से जो वैदिक साहित्य में जो कठिन शब्द हैं उनका जो अर्थ स्पष्ट करता है वो निरुक्ति करता है। निरुक्त में जो शब्दों का जो उद्गम है वह भी हमें निरुक्त से पता चलता है। इसके बाद तीसरा अंग है शिक्षा। इसे वेद पुरुष की नासिका भी कहा जाता है। इसमें वेद मंत्रों के शुद्ध उच्चारण करने की विधि बताई गई है। अगला अंक है व्याकरण, जिसे वेद पुरुष का मुख कहा गया है। वैदिक साहित्य की संस्कृत भाषा को शुद्ध रूप में समझने के लिए व्याकरण शास्त्र का अध्ययन किया जाता है। इसमें शब्द को किस तरह प्रयोग करना होता है, इसके दिशा निर्देश हमें व्याकरण से पता चलते हैं। वेद का पांचवा अंग है कल्प। इसे वेद पुरुष का हाथ कहा जाता है। इस शास्त्र में किस मंत्र का प्रयोग किस काम में करना है इसका पता चलता है। इसमें यज्ञ संबंधी नियम दिए गए हैं। वेदों का अंतिम अंग है छंद। इसे वेद पुरुष का पांव कहा जाता है। इस शास्त्र द्वारा शब्द योजना में लय, गति, मात्रा, वर्ण आदि की जानकारी हमें छंद शास्त्र से ही पता चलती है। तो दोस्तों, आज की क्लास में हमने वेदों के उपवेद, वेदों के ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, उपनिषद और वेदांग का अध्ययन किया। तो इस वीडियो में हमने वैदिक साहित्य को कंप्लीट कर लिया है। इससे पिछले वाले में हमने वेद पढ़ा था और आज हमने ये सारे पार्ट कंप्लीट किए हैं। नेक्स्ट क्लास में हम ऋग्वैदिक काल की सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, धार्मिक व्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे। तो क्लास को मिस ना करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन को दबाएं ताकि नेक्स्ट क्लास में आप आसानी से जुड़ सकें। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक एंड शेयर करें। Thank you so much.